Hello everyone, welcome to my YouTube channel Success Mantra. आज हम लोग पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी तंत्र के महत्वपूर्ण बिंदुओं के बारे में पढ़ेंगे, समझेंगे और याद करेंगे। और फिर नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसी टॉपिक से रिलेटेड एमसीक्यूज़ करेंगे। ओके, चलिए, ये वीडियो UP TET, CTET और SUPER TET के लिए बहुत आपके लाभदायक होने वाली, बहुत यूज़फुल होने वाली, आपके मतलब थर्टी में twenty five, twenty eight easily आप स्कोर कर लेंगे अगर आप ये वीडियोस कंटिन्यूसली देखते रहेंगे। ठीक है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से Success Mantra चैनल को सब्सक्राइब करिए, उसके पास में जो बेल है उस आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको नोटिफिकेशन सारे मिलते रहें। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। ये जो पॉइंट्स हैं ये आपके UP TET और, अ, SUPER TET के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इन्हें बिना पढ़े एग्ज़ाम देने मत जाइएगा, पढ़ लेंगे एक बार आप सरसरी तौर से भी देख लेंगे, नज़र घुमा लेंगे तो आपको याद रहेगा, और जब याद रहेगा तो इसका जो इफ़ेक्ट होगा वो आपको जब आप क्वेश्चन पेपर देखेंगे तब पता चलेगा कि हाँ काफ़ी क्वेश्चन सिमिलर हैं, काफ़ी क्वेश्चंस आए हैं और आप इजीली उनको सॉल्व कर लेंगे। ओके, चलिए पहला पॉइंट देखते हैं क्या है। इकोलॉजी का सर्वप्रथम प्रयोग किया। तो देखिए यहाँ पे पूछा गया सर्वप्रथम प्रयोग किया किसका, इकोलॉजी वर्ड का, किसने किया, अर्नेस्ट हैकल ने। ठीक है, तो याद रखिएगा इकोलॉजी का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया, अर्नेस्ट हैकल ने। फिर ओरिजिन ऑफ स्पीशीज ये बुक किसने लिखी, तो चार्ल्स डार्विन ने लिखी। कौन सी किताब, origin of species. Third point है प्राकृतिक चयन की अवधारणा किसने विकसित की, तो किसने विकसित की, चार्ल्स डार्विन ने। ठीक है, मेघ बीजन होता है, तो मेघ बीजन किसके द्वारा होता है, तो कार्बन डाइऑक्साइड तथा आयोडीन के मिश्रण द्वारा होता है। कार्बन, सारे पॉइंट्स आपके इंपॉर्टेंट हैं, चाहे तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, चाहे तो आप कॉपी में एक एक करके नोट डाउन करते चलिए महत्वपूर्ण बिंदु। हर चैप्टर के हम लोग महत्वपूर्ण बिंदु आपको कराते रहेंगे और फिर उसके बाद एमसीक्यूज़ आती रहेंगी, आप एमसीक्यूज़ में और आपको पॉइंट्स मिलेंगे और नोट डाउन कर डालिए ताकि आपका EVS जो थर्टी मार्क्स का है उसमें आपके ट्वेंटी फाइव प्लस आ सके। ठीक है, चलिए, तो जो मेन बीजन होता है वो आपके कार्बन डाइऑक्साइड और आयोडीन के मिश्रण द्वारा होता है। किस नदी के पानी को ग्रीन सूप की संज्ञा दी गई है, तो किस नदी के पानी को ग्रीन सूप कहा जाता है, यमुना नदी। चलिए, नारियल के वृक्ष को कल्प वृक्ष की संज्ञा दी जाती है। तो जो नारियल का वृक्ष होता है उसे कल्प वृक्ष भी कहते हैं। का से कल्प, का से कोकोनट। ठीक है, बांस घास है, तो बैम्बू क्या है आपकी, एक टाइप की घास है। चलिए, विश्व का सबसे बड़ा पुष्प रेफ्लेशिया है। तो सबसे बड़ा पुष्प क्या है, रेफ्लेशिया। और एक पॉइंट और नोट कर लीजिए कि जो इसका पॉलिनेशन होता है वो किसके थ्रू होता है, तो वो होता है आपका एलिफेंट के थ्रू। किसके थ्रू, एलिफेंट के थ्रू, हाथी के द्वारा।
चलिए, सर्वाधिक विशाल वृक्ष, तो सर्वाधिक विशाल वृक्ष आपका कौन सा है? शिकोया यूएसए का होता है। वोल्फिया विश्व का सबसे छोटा पुष्प है, तो याद रखिएगा विश्व का सबसे छोटा पुष्प क्या होता है आपका? वोल्फिया, ठीक है। फिर नेक्स्ट है, सेलिक्स लकड़ी का बना क्रिकेट बैट सर्वोत्तम माना जाता है। हॉकी मुख्यतः शहतूत की लकड़ी की बनी होती है, तो हॉकी किसकी बनी होती है? शहतूत की लकड़ी का। फिर है लेंटाना, जो अब उत्तर प्रदेश व मध्य प्रदेश के जंगलों को बर्बाद कर रही है, एक सजावटी पौधे के रूप में लाई गई थी। तो जो लेंटान लेंटाना है वो क्या है, कहाँ है? उत्तर प्रदेश व मध्य प्रदेश, ठीक है, के जंगलों में को बर्बाद करी और ये कैसा एक सजावटी पौधा है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये आपका, CTET में भी पूछा जाता है। फिर है जलकुंभी, भी एक सजावटी पौधे के रूप में लाई गई थी, इसे बंगाल का आतंक भी कहा जाता है। तो याद रखिएगा जलकुंभी, ठीक है, तो इसे क्या कहा जाता है? बंगाल का आतंक कहा जाता है। और ये भी क्या है, एक सजावटी पौधा है। चंदन एक अपूर्ण जड़ परजीवी है, जबकि अमरबेल एक पूर्ण तन परजीवी। ये इतनी बार आपको क्वेश्चन पूछा जाता है, अनलिमिटेड टाइम, हर एग्जाम में इम्पोर्टेंट, ठीक है। तो अमरबेल कैसा है? पूर्ण तना परजीवी। चंदन कैसा है आपका? अपूर्ण जड़ परजीवी। सर्वाधिक प्राचीन अनाज जौ को माना जाता है, तो जो सर्वाधिक प्राचीन अनाज है वो किसे माना जाता है? जौ को। फिर आपका एंथोसाइनिन पिगमेंट के कारण कोपलें शूट्स गुला, गुलाबी होती हैं, तो एंथोसाइनिन पिगमेंट के कारण कोपलें आपकी कैसे होती हैं? गुलाबी होती हैं। फूलों का विविध रंग क्रोमोप्लास्ट के अंतः संयोग पर निर्भर करता है। लीव्स ग्रीन होती हैं, पत्तियां क्यों होती हैं? क्लोरोप्लास्ट। और जो फूल होते हैं उनमें बहुत सारे रंग होते हैं, क्यों? तो क्रोमोप्लास्ट। क्लियर। चलिए फिर है पारिस्थितिक तंत्र का शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो पारिस्थितिकी तंत्र का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? ए जी टैंसले। कितना इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, मार्केट एज इंपॉर्टेंट। श्वसन की क्रिया है, तो श्वसन की क्रिया अपचायक। किस प्रकाश रंग में प्रकाश संश्लेषण होता है? लाल व पीला, काफी लोग कहेंगे हरा, जी नहीं। प्रकाश, किस प्रकाश रंग में प्रकाश संश्लेषण होता है? तो लाल व नीला, जो भी ऑप्शन में दिया हुआ है। अगर दोनों दिए हैं दोनों करिए, जब वरना एक ही दिया होता है आपको एक ही टिक करना होगा। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में CO2 तथा H2O का क्रमशः होता है, तो CO2 का क्या होता है? अपचयन होता है, और H2O का क्या होता है? ऑक्सीकरण होता है। याद रखिए CO2 का क्या होता है? अपचयन होता है, और H2O का क्या होता है? ऑक्सीकरण होता है। वेरी इंपॉर्टेंट, और ये बेसिक चीज़ है, लेकिन एग्जाम में हमें क्या कर देती हैं? कंफ्यूज कर देती हैं, ठीक है।
चलिए फिर नेक्स्ट देखते हैं पॉइंट, सभी उपभोक्ताओं में कौन सा गुण पाया जाता है? तो परपोषी गुण, ठीक है। द्वितीयक उत्पादक किसे कहते हैं? तो किसे कहते हैं? परपोषी उपभोक्ता जंतुओं को कहते हैं। द्वितीयक उत्पादक परपोषी उपभोक्ताओं जंतुओं को कहते हैं। वे जंतु जो दूसरों, दूसरे जंतुओं का शिकार करके अपना भोजन प्राप्त करते हैं कहलाते हैं, तो ऐसे को कहते हैं प्रीडेटर्स। कुछ जंतु शाकाहारी एवं मांसाहारी दोनों खाते हैं तो उन्हें कहते हैं सर्वभक्षी या फिर ओमनीवोर्स, ठीक है, ओमनीवोर्स या फिर सर्वभक्षी। नेक्स्ट है, जीवी एवं अजीवी घटकों में संबंध स्थापित करते हैं अपघटक। किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र में कौन सा एक तंत्र में एक निश्चित समय में अजीवी पदार्थ की मात्रा को कौन सी संज्ञा प्रदान की जाती है? खड़ी अवस्था, स्टैंडिंग स्टेट। वेरी इंपॉर्टेंट। किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र में एक निश्चित समय में, याद रखिए निश्चित समय में अजीवी पदार्थ की मात्रा, ठीक है, तो इसे कहते हैं खड़ी अवस्था। खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा का प्रवाह किस दिशा में होता है? तो एक ही दिशा में होगा। जैसे ये आपका प्रोड्यूसर उत्पादक है, ठीक है, फिर उसके बाद आपका कंज्यूमर्स हो गए, उपभोक्ता हो गए, फिर उसके बाद अपघटक, तो ऐसे ही दिशा में जाएगा, ना कि विपरीत दिशा में नहीं वर्क करेगा, तो ये एक ही दिशा में होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, एक संपूर्ण समुदाय के सभी जीवों में संबंध स्थापित करता है खाद्य जाल, फूड वेब। ऊर्जा का प्रवाह एक ही दिशा में होते हुए भी कई पथों से किसमें गुजरता है? खाद्य जाल में। खाद्य जाल में क्या एक जाल टाइप का बन जाता है, कई सारे दिशा होते हैं, मतलब आपके पास ऑप्शंस अवेलेबल हैं, ठीक है, तो उसी को कहते हैं खाद्य जाल। पारिस्थितिकी, पारिस्थितिकी विज्ञान में ऊर्जा मापने की इकाई है, तो क्या है? ऊष्मा। प्रकृति की एक क्रियात्मक इकाई है, ठीक है, फंक्शनल यूनिट, तो क्या है? पारिस्थितिकी तंत्र। पारिस्थितिक तंत्र की विचारधारा को कार्ल मोबियस तथा फोबस ने क्या संज्ञा दी थी? तो याद रखिएगा क्या संज्ञा दी थी? बायोसिनोसिस तथा माइक्रोकॉज्म, ठीक है, तो क्या संज्ञा दी थी? बायोसिनोसिस एंड माइक्रोकॉज्म। किसने दी थी? कार्ल मोबियस तथा फोबस ने दी थी, ठीक है, क्लियर। चलिए जो इसके एमसीक्यू होंगे वो आपके नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे इसी चैप्टर से रिलेटेड, ठीक है। और हम लोग थर्टी थर्टी करके एमसीक्यू करेंगे और फिर आप देखिएगा आप कितना स्कोर कर पा रहे हैं, और हम बेसिक से एडवांस्ड की तरफ चलेंगे। देखिए हमको वो पढ़ना है जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, चाहे वो बेसिक हो, चाहे वो मॉडरेट हो, चाहे वो टफ हो, हमें सब कुछ कवर करते हुए चलना है ताकि आपका जो स्कोर है वो काफ़ी अच्छा आप स्कोर कर सकें। मतलब अगर आपका थर्टी मार्क्स है तो आप at least twenty five to twenty eight score कर लें। अगर आप थोड़ा और पढ़ लेंगे, सेल्फ स्टडी कर लेंगे तो थर्टी में थर्टी, मतलब twenty nine, twenty eight, twenty five, आराम से इजीली आ जाएंगे। और उसको करने के लिए क्या करना है, आपको बस Success Mantra चैनल को सब्सक्राइब करना है और जो वीडियो है आप इसको देखते रहिए, पढ़ते रहिए। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट करिए, वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक करिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर करिए। Thank you for watching.